So finally that's what all about the exhibition, जहाँ पे हमने दो एग्जीबिशन को अटेंड किया। पहला था जो specifically internationally diamond, pearls and gemstone के रिगार्डिंग, एंड दूसरा जो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा एग्जीबिशन है, इट्स अबाउट द jewellery. दोस्तों, एग्जीबिशन के दौरान जितने भी एग्जीबिटर का हमने इंटरव्यू लिया, उनसे हमें ये बात समझ में आई कि स्पेसिफिकली अगर आप वर्ल्ड वाइड business करना चाहते हो तो हांगकांग के अंदर स्पेसिफिकली ये जो diamond और jewellery को लेके एग्जीबिशन होता है, ये आपके लिए एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है। अगर आप स्पेसिफिकली इस इंडस्ट्री में एंटर करना चाहते हैं या तो ऑलरेडी इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं and now you are focusing to the world market. दोस्तों, ये एग्जीबिशन के दौरान जो भी इंटरव्यूज़ हमने लिए, इनसे बहुत सारी इंटरनल चीज़ें हमें ध्यान में आई। ऑल ओवर द वर्ल्ड अलग-अलग जो भी एग्जीबिटर्स यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो किन चीज़ों को ध्यान में लेके अल्टीमेटली वर्ल्ड वाइड business को फोकस कर रहे हैं, आने वाला ट्रेंड jewellery के अंदर किस तरफ मोड़ ले रहा है, उसके साथ-साथ नई ट्रेंडिंग जो ज्वेलरीज हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं अलग-अलग एग्जीबिटर के एग्जीबिशन स्टॉल के ऊपर, इससे हमें ये पता चलता है कि वर्ल्ड का टेस्ट क्या है। इस एग्जीबिशन के दौरान आप नेटवर्किंग कर सकते हैं, जिनसे कि आप आने वाले टाइम में अगर इंटरनेशनल मार्केट के अंदर एंटर हो रहे हों तो ऐसे केस में आपको कहाँ पे ध्यान देना चाहिए और नेटवर्किंग के थ्रू आप किन को कनेक्ट कर सकते हैं, इनकी भी इंफॉर्मेशन हमने जानी। उसी के साथ-साथ ये एग्जीबिशन में हमने ये भी समझा कि स्पेसिफिक अगर आप बाइंग या सेलिंग के अंदर है और diamond, gemstone, पर्ल्स या तो फिर jewellery में आप वर्ल्ड वाइड बाय या सेल करना चाहते हैं तो भी यहाँ पे आपको बहुत सारा एक्सपोजर मिलेगा, क्योंकि दुनिया के कई सारे कोने से यहाँ पे विजिटर्स के तौर पे बायर भी बहुत सारी मात्रा में देखने को मिलते हैं। माय फ्रेंड, ये एग्जीबिशन के दौरान बहुत सारे सेमिनार भी होते हैं, जिन सेमिनार के अंदर jewellery या तो diamond के रिगार्डिंग जो भी फ्यूचर है उनको कैसे शेप दिया जाए, उनके ऊपर भी बहुत सारी बातें होती हैं। ऑब्वियसली इन पर्टिकुलर सेक्टर में जो भी इनोवेशन होता है, उन इनोवेशन को ध्यान में रखना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप आने वाले टाइम में अपने जो वर्ल्ड वाइड बायर हैं उनको उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक उनकी जो भी डिमांडेड, अ, jewellery या डायमंड्स या gemstone और पर्ल्स हैं उनको आप सप्लाई कर पाएँ। तो अगर आप jewellery सेक्टर से बिलोंग करते हैं या तो diamond, gemstone या pearl सेक्टर से बिलोंग करते हैं तो ऑब्वियसली ये दोनों एग्जीबिशन के रिगार्डिंग जो एग्जीबिटर का लिस्ट है ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है। आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करके अल्टीमेटली उन लोगों को कनेक्ट कर सकते हैं और अपना बाइंग या सेलिंग का जो भी पैटर्न है उनको आप यहाँ पे सेटिस्फाई भी कर सकते हैं। ऑब्वियसली ये जितने भी एग्जीबिटर्स हैं उनकी डिटेल्स अगर आपके पास होगी तो इन दैट केस अल्टीमेटली आपके लिए आने वाले टाइम में उनसे कनेक्ट करके आप अपनी प्रोडक्ट के बारे में उनको इन्फॉर्मेशन भेज भी सकते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे दुनिया के कई कोने से अलग अलग एग्जीबिटर थे, अगर आप उनको कनेक्ट करना चाहते हैं तो एक बात हमेशा याद रखें कि आप उनकी लैंग्वेज में मेल ड्राफ्टिंग करके भेजें, या तो अगर WhatsApp कर रहे हैं तो WhatsApp पे उनकी लैंग्वेज में बात करने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं है कि हर कोई इंग्लिश जानता हो, बिकॉज बट ऑब्वियस दुनिया के अलग अलग कोने से जो लोग आते हैं ये विजिटर के तौर पे और बायर के तौर पे भी होते हैं, तो ये शायद अपनी लैंग्वेज ही जानते हों। और इस केस में अगर आप उनको प्रॉपर उनकी लैंग्वेज के साथ कनेक्ट करते हैं तो ईजीली आप अपनी जो भी रिक्वायरमेंट है उसको सेटिस्फाई भी कर पाएंगे। दोस्तों ये बातें हमने की एग्जीबिशन के बारे में। अब थोड़ा बातचीत करते हैं कि अगर आप इस एग्जीबिशन को विजिट करना चाहते हैं तो ऐसे केस में आप इंडियंस हैं तो अल्टीमेटली आपको क्या तैयारी करनी पड़ेगी। सबसे पहली बात तो ये कि हांगकांग के लिए जो वीज़ा इंडियंस को मिलता है ये ऑन अराइवल है, इसकी लंबी प्रोसीजर नहीं है। सिंपल आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए और अपना जो वीज़ा है उनको अप्लाई करिए। सेकेंड नंबर पे आपका इंडिया से यहाँ आने का जो खर्चा है वो अराउंड 25,000 से लेके 30,000 की फ़्लाइट टिकट में हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ रिटर्न फ्लाइट टिकट की, मतलब इसमें आने का और जाने का दोनों इंक्लूड हो चुका है। उसी के साथ साथ जब आप यहाँ पे पहुँचेंगे तो ऐसे केस में लोकल ट्रांसपोर्ट बहुत ईजी है। यहाँ पे मेट्रोज अवेलेबल है, यहाँ पे बसेस अवेलेबल हैं और उसके साथ साथ यहाँ पे फास्ट रूट के लिए टैक्सीज भी अवेलेबल हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे उनका जो लोकल करेंसी है वो हांगकांग डॉलर है और जिनका वैल्यू अराउंड इलेवन रुपीज़ के आजू बाजू होता है अगर हम बात करें इंडियन रुपीज़ के सामने। और ये स्पेसिफिकली आप लेके अगर इंडिया से आते हैं तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है क्योंकि यहाँ पे कन्वर्जन आपको महंगा पड़ सकता है। दोस्तों उसके साथ साथ स्पेसिफिक यहाँ पे जब आप लोकल ट्रैवल करते हैं तो एक ऑक्टोपस कार्ड करके एक लोकल कार्ड भी दिया जाता है। ये कार्ड के अंदर आप खरीदी भी कर सकते हैं लोकल स्टोर से, आप ट्रैवलिंग भी कर सकते हैं और उसके अलावा अगर आप और जगह पे कोई खर्च करना चाहते हैं तो ये कार्ड वॉल एंड सोल एक ही कार्ड है जिनका आप मल्टीपल जगह पे यूज़ कर सकते हैं। So that's what very easy to move ahead and absolutely अगर आप लोकल ट्रांसपोर्ट में कहीं पे भी जाते हैं तो ये एक कार्ड की बदौलत आप कहीं पे भी घूम भी सकते हैं एंड कोई भी एरिया के अंदर आप विजिट भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम पर पर्सन खर्चा देखें तो ये अराउंड सेवेंटी टू एटी थाउजेंड हो सकता है। मुझे नहीं लगता कि ये कोई बड़ा अमाउंट है अगर आप इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए हैं, स्पेसिफिकली jewellery और diamond, and absolutely seventy to eighty thousand में जो एक्सपोजर आपको यहाँ पे मिलेगा अल्टीमेटली वर्ल्ड वाइड मार्केट के हिसाब से, या तो जो ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा जो अल्टीमेटली सेट होता है पूरे वर्ल्ड के हिसाब से, ये बहुत ही डिफरेंट लेवल पे आपको एक्सपोजर भी देगा। उसके अलावा यहाँ पे मोस्टली हमें ये देखने को मिला कि जो jewellery मैन्युफैक्चरर्स हैं वो मोस्टली या तो इंडिया से हैं या तो ये थाईलैंड से हैं क्योंकि बैंकॉक इसका एक बड़ा हब है। उसके अलावा टर्की से ज़्यादातर मैन्युफैक्चरर देखने को हमें मिले, इटली से बहुत सारे मैन्युफैक्चरर थे जो यहाँ पे अलग-अलग अपनी प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करते थे। एंड ऑब्वियसली सबका अपना एक टेस्ट होता है और उस टेस्ट के हिसाब से वर्ल्ड वाइड जो बाइंग पैटर्न्स होती हैं उनके अंदर ये सेलिंग में भी जाता है।
दोस्तों, एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये भी है कि आप अगर हांगकांग के ये दोनों शो को अटेंड करते हैं तो ऐसे केस में आपको यहाँ पे रीएम्बर्समेंट भी दिया जाता है। यानी कि जो मैंने आपको बताया कि सत्तर से अस्सी हज़ार का आपका खर्चा है, उसमें तकरीबन 2500 HKD यानी कि 2500 हांगकांग डॉलर ये रीएम्बर्समेंट होता है अगर आप यहाँ पे बायर के तौर पे विजिट कर रहे हो। इनके लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रायरली रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। ये तकरीबन दो से ढाई महीने प्रायरली होता है और उसका विंडोज़ दो ढाई महीने पहले क्लोज हो जाता है। इन दैट केस अल्टीमेटली आप ये रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे तो यहाँ पे आने के बाद 2500 HKD और उसके साथ साथ जो भी आपका स्टेइंग अलाउंस होगा, यानी कि जो आप होटल के अंदर खर्चा होता है आपका, ये भी आपको कहीं ना कहीं रिएम्बर्स किया जाता है। मुझे लगता है कि अगर हम इसको रिएम्बर्स के साथ देखें तो आपका खर्चा तीस से चालीस हज़ार के आजू बाजू होगा, इससे ज़्यादा कोई खर्चा हो नहीं रहा है। एंड एब्सोल्युटली तीस चालीस हज़ार के अंदर अगर हम ये ट्रेड शो को विजिट कर सकते हैं तो मुझे लगता है absolutely you have to do it, because इससे जो एक्सपोजर मिलेगा वो उस दुनिया के शायद कोई शो में ना मिले। हाँ, इटली के अंदर जो विचेंजा होता है ये एक ऐसा शो है जो कि अल्टीमेटली आप इस लेवल का काउंट कर सकते हो जो यहाँ हांगकांग में होता है। दोस्तों, हांगकांग का ये जो शो है ये स्पेसिफिकली वर्ल्ड का one of the largest show है। एंड सो आप जब यहाँ पे विजिट करते हैं तो ऐसे केस में आप दुनिया के अंदर जो भी बदलाव आने वाले टाइम में different kind of the gemstones jewellery को लेके या diamond jewellery को लेके जो करंट ट्रेंड है, जो लैबग्रोन diamond का है, उनको लेके जो भी आने वाले हैं उनको भी आप सिंपली एनविसेज कर सकते हैं। मेरा ये मानना है कि कोई भी अगर इंटरनेशनल मार्केट में एंटर कर रहा है jewellery को लेके तो absolutely you have to visit international show, और हांगकांग का शो इसमें एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। So that's what all about this particular show. ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं Amit Mulani and team के साथ। हमारी यूट्यूब चैनल भी है जहाँ पे आपको ये सारी डिटेल्स जो है हम आने वाले टाइम में और भी कंट्री की रिगार्डिंग भी देने वाले हैं। उसके साथ साथ हमारा इंस्टा पेज है I M T dot India, आप उनको भी सब्सक्राइब करें ताकि फॉलो करें, ताकि आप अल्टीमेटली मोर इन्फॉर्मेशन ऐसी ही gems and jewellery और इसके रिगार्डिंग जो सेक्टर्स हैं उनके लिए पाएंगे। Last but not least guys, specifically gems and jewellery अगर आप फोकस कर रहे हो तो ऐसे केस में थोड़ा पेशेंस रखिए, थोड़ा परसिस्टेंस रखिए, चीज़ों को वर्ल्ड वाइड घूम के जानिए। Obviously I can say that कि ये एवरी टाइम ज़रूरी नहीं होता है, बट अगर आप ऐसा एक भी शो विजिट करते हैं तो आपको बहुत सारा अपने दिमाग से जो आइडियाज़ है वो बाहर आएंगे। ये क्रिएटिविटी को यूज़ करके आप बहुत सारी चीज़ें आने वाले टाइम में कर पाएंगे। And sky is the limit for Indians when I am talking about the jewellery and diamonds regarding products. So obviously ये सारी जो चीज़ें हैं अगर आप उनको फोकस करते हैं और थोड़ा पेशेंस के साथ काम करते हैं तो इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ इंडियन मैन्युफैक्चरर के लिए हैं। So this is Amit Mulani with my team Mister Keyur Monapura and Mister Mayur Vekaria. We are signing off here and मिलते हैं जल्दी नए शो के साथ more information and more interview को लेके। Thank you.
Amit Mulani and Team, India's best export import business trainers.